नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। तो दोस्तों, वीकली Current Affairs में आज हम लोग 6 अगस्त से लेकर 12 अगस्त तक के जितने भी Current Affairs बन सकते हैं उन सभी चीज़ों को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखें। या दोस्तों, वीकली Current Affairs का ये अगला वीडियो है जो कि ये तीसवां वीडियो है। जिन लोगों को इसके पहले के वीडियोज़ देखना हो वो जाके देख सकते हैं। वीकली Current Affairs करके प्लेलिस्ट बना हुआ है। और जो लोग इस चैनल में नए हैं दोस्तों, जो लोग अभी तक इस चैनल में Subscribe नहीं किए हुए हैं वो ज़रूर से ज़रूर Subscribe करें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं वीकली Current Affairs को। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस जो है दोस्तों, ये प्रत्येक साल ये सात अगस्त को हमारे देश में मनाया जाता है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस। इसमें दोस्तों देश में जितने भी हथकरघा जो बुनकर होते हैं उन सभी को सम्मानित करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है, जो कि प्रत्येक साल ये सात अगस्त को मनाया जाता है। और ये सात अगस्त को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि स्वदेशी आंदोलन की जो स्थापना की गई थी ये सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को ही की गई थी, तो इसीलिए यही डेट चूज किया गया है कि सात अगस्त को जो है दोस्तों ये राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाएगा। और इसकी शुरुआत हमारे देश में ये सात अगस्त 2015 को चेन्नई में ये किया गया था, तो ये भी ध्यान में रखें, 2015 से ये मनाया जा रहा है राष्ट्रीय हथकरघा दिवस। अब यहाँ स्वदेशी आंदोलन का जिक्र आ गया तो उसके बारे में भी थोड़ा बहुत जानकारी जान लेते हैं कि क्या है स्वदेशी आंदोलन और वो क्यों हमारे देश में स्टार्ट किया गया था। तो दोस्तों, जो स्वदेशी आंदोलन जो है इसका अर्थ होता है अपने देश का, मतलब अपने देश के बने हुए चीज़ों को यूज करना, उसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना और जो विदेश से जो सामान आते थे उन सभी सामानों को बहिष्कार करना, इसका मेन मकसद था इस आंदोलन का। और इस आंदोलन को क्यों स्टार्ट किया गया था? क्योंकि लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल प्रांत को विभाजित करने का ये फैसला किया गया था, उसी के विरोध में ये स्वदेशी आंदोलन हमारे देश के जो नेता नेताएं थे उन सभी के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। और ये दोस्तों ये अगस्त 1905 मतलब सात अगस्त 1905 को कोलकाता के टाउन हॉल में एक विशाल बैठक आयोजित की गई थी, जिसमें ये स्वदेशी आंदोलन को औपचारिक रूप से घोषणा कर दिया गया था कि आज से हम लोग जितने भी विदेशी सामान हैं, जितने भी विदेशी वस्तुएं हैं, उन सभी का बहिष्कार करेंगे और जो हमारे देश में बने हुए हैं, हमारे देश के लोगों के द्वारा बनाया गया है, उन सभी चीज़ों को अपनाएंगे। इस आंदोलन में ये प्रण लिया गया था। अब इसमें दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा आमार सोनार बंगला नामक की रचना ये किया गया था इसी के दौरान, स्वदेशी आंदोलन के दौरान। और इस आंदोलन को भारत के कुछ अलग-अलग हिस्सों में भी इसका प्रसार देखने को मिला था। जैसे कि अगर देखा जाए तो बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा ये पूना और बॉम्बे में इनके द्वारा नेतृत्व किया गया था इस आंदोलन का। और लाला लाजपत राय और अजीत सिंह जी के द्वारा पंजाब में नेतृत्व किया गया था। सैयद हैदर राज रजा जी के द्वारा ये दिल्ली में इनका नेतृत्व किया गया था। और मद्रास में अगर देखा जाए तो ये चिदम्बरम पिल्लई जी के द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था तो ये है दोस्तों स्वदेशी आंदोलन से जुड़े कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि ये मॉडर्न इंडिया से ये रिलेटेड हैं, तो इसे भी जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची जो है दोस्तों ये 2023 का ये जारी किया गया है। इसमें दोस्तों जितने भी जो बहुमूल्य कंपनियां हैं जिसका नेटवर्थ सबसे ज़्यादा है उन सभी की सूची ये जारी किया जाता है, जो कि 500 जो टोटल कंपनियां हैं पूरे वर्ल्ड के उन सभी की सूची इसमें बताई जाती है। तो इस सूची में अगर देखा जाए दोस्तों ये इस सूची में जो शीर्ष पर है, जो मतलब पहले स्थान पे है, ये वॉलमार्ट जो कंपनी है ये है। उसके बाद सऊदी अरब का जो सऊदी अरामको है, उसके बाद तीसरे स्थान पे देखा जाए तो ये स्टेट ग्रिड जो है ये जो कि चाइना का एक कंपनी है। ये तीनों जो कंपनियां हैं टॉप थ्री में ये हैं। तो इन सभी का नाम बस ध्यान में रखें। फर्स्ट में है वॉलमार्ट, दूसरे में है सऊदी अरामको जो कि ये तेल, कच्चे तेल वगैरह का ये वहाँ पर खनन करता है, और तीसरा है स्टेट ग्रिड जो कि ये चीन का है। अब इसमें देखा जाए तो हमारे देश के जो कंपनी है जिसका नाम है रिलायंस, जो कि इसके संस्थापक मुकेश अंबानी जी हैं, उनको जो है 2022 में अगर देखा जाए तो ये 104 मतलब स्थान दिया गया था, और 2023 में अगर देखा जाए तो इसमें कुछ सुधार आया है, मतलब इस कंपनी में थोड़ा इजाफा हुआ है जो कि ये अट्ठासीवें स्थान पे ये पहुंच गया है। तो ये बस ध्यान में रखें, बस ये ध्यान में रखें कि हमारे देश के भी कोई भी कंपनी जो है ये टॉप टेन के लिस्ट में नहीं आया हुआ है। तो अब जान लेते हैं कि टॉप टेन में कौन-कौन से जो कंपनियां हैं वो हैं। तो फर्स्ट में अगर देखा जाए तो ये वॉलमार्ट है जो कि यूनाइटेड स्टेट का ये कंपनी है। दूसरे में है सऊदी अरामको जो कि ये सऊदी अरेबिया का है। तीसरा में है स्टेट ग्रिड जो कि ये चाइना का है। चौथे में अगर देखा जाए तो जो अमेजन है ये भी यूनाइटेड स्टेट का है। पाँचवें में चाइना नेशनल पेट्रोलियम जो कि ये चाइना का है। छठे में देखा जाए तो ये सिनोपेक ग्रुप ये भी चाइना का है। पाँचवें में एक्सॉन मोबिल यूनाइटेड स्टेट। आठवें में देखा जाए तो ये एप्पल है जो कि ये भी यूनाइटेड स्टेट का है। और नौवें में अगर देखा जाए तो दोस्तों ये सेल कंपनी है जो कि यूनाइटेड किंगडम का है। और दसवें में यूनाइटेड हेल्थ ग्रुप जो कि ये यूनाइटेड स्टेट का, मतलब इसमें देखा जाए तो मैक्सिमम यूनाइटेड स्टेट, चाइना और एक जो है जो कि यूनाइटेड किंगडम्स का ये कंपनी है जो कि टॉप टेन लिस्ट में ये आया हुआ है। इन सभी का जो रेवेन्यू है जो कि यूएस डॉलर में दिया गया है। वॉलमार्ट का अगर देखा जाए तो ये छः सौ ग्यारह पॉइंट तीन बिलियन डॉलर का इसका रेवेन्यू है। बाकी ये सभी आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला Current Affairs. अगला ये है कि प्रतिष्ठित स्थल संग्रहालय का ये शिलान्यास आधारशिला रखा गया है, जो कि हमारे देश के जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन जी के द्वारा इसकी आधारशिला रखा गया। और ये कहाँ पर आधारशिला इसकी रखी गई है? ये तमिलनाडु के थुथुकुडी जिले में इसकी आधारशिला रखी गई है प्रतिष्ठित स्थल संग्रहालय की। तो बस ये बस ध्यान में रखिए। अब नेक्स्ट जानते हैं विश्वविद्यालय कानून संशोधन 2023 ये विधेयक ये पास किया गया है, जो कि ये पश्चिम बंगाल विधानसभा के द्वारा ये पारित किया गया है। अब इसमें कहा क्या गया है कि इसमें जो भी जितने भी वहाँ के जो विश्वविद्यालय हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके जो कुलाधिपति जो होते हैं, जो कि राज्यपाल जो कुलाधिपति होते हैं, उस पद को वो हटा के अब वहाँ के जो मुख्यमंत्री होंगे वही कुलाधिपति कहलाएंगे। इस विधेयक में यही मेंशन किया हुआ है। अगर ये पारित हो गया सेंट्रल के द्वारा, अगर ये एग्री कर दिया गया, तो अब वहाँ के जो राज्यपाल होंगे वो विश्वविद्यालयों के कुलापति, कुलाधिपति जिसको बोलते हैं, वो नहीं होंगे, वहाँ के मुख्यमंत्री होंगे। तो ये ध्यान में रखें, ये पश्चिम बंगाल में ये पारित किया गया है। अगर पश्चिम बंगाल का अगर देखा जाए तो वहाँ के अभी प्रेजेंट मुख्यमंत्री जो है वो ममता बनर्जी जी अभी पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला करंट अफेयर, पुस्तकालय महोत्सव 2023 का ये आयोजन किया गया है, जो कि ये इसका उद्घाटन जो है भारत के जो राष्ट्रपति अभी प्रेजेंट के हैं, जो श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है, जो कि ये नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है। और ये संस्कृति मंत्रालय के द्वारा 5 से 6 अगस्त जो 2023 तक इसका आयोजन किया जाएगा पुस्तकालय महोत्सव 2023 का। मतलब वहाँ पर पुस्तक वगैरह ढेर सारे उपन्यास वगैरह जो हैं उन सभी का मेला का ये आयोजन है, वहाँ पर बेचे जाएंगे सस्ते दामों में। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला क्या है, कंबोडिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है, जो कि कंबोडिया के जो राजा हैं जिनका नाम है नोरोडोम सिहामोनी, उनके द्वारा पूर्व प्रधानमंत्री जो कि हुन सेन के बेटे को, जिनका नाम है हुन मेनेट, उनको देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। मतलब कंबोडिया का नया प्रधानमंत्री अब हैं हुन मेनेट जी। अब जो है नेक्स्ट जानते हैं ऑस्ट्रेलिया ओपन बैडमिंटन, जो कि 2023 का ये आयोजन किया गया है। और इसका आयोजन अगर देखा जाए तो ये सिडनी ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया गया था। इसमें है दोस्तों हमारे देश के जो एच एस प्रणय जी हैं वो फाइनल में मतलब हार गए हैं, वो ब्रॉन्ज मेडल वो हासिल किए हैं, जो कि इसके विजेता जो रहे हैं ये चीन के वेंग होंगयांग ने जीते हैं ऑस्ट्रेलिया ओपन बैडमिंटन 2023 का खिताब। और ये पुरुष एकल का खिताब ये जीता है चीन के वेंग हेंगयांग। और ये जो हैं हमारे देश के एच एस प्रणय जी को हरा के ये जीते हैं। और महिला एकल में अगर देखा जाए तो ये बेइवेन झांग जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका की ये खिलाड़ी है उनके द्वारा जीता गया है। और पुरुष युगल में देखा जाए तो ये कांग मिन ह्यूक और सियो सेंग जे जी के द्वारा जीता गया, जो कि ये दक्षिण कोरिया के ये प्लेयर है। और महिला युगल में देखा जाए मतलब फीमेल युगल में तो ये किम सो येओंग और कोंग ई योंग जी के द्वारा जीता गया है। और ये दोनों भी ये दक्षिण कोरिया की ये खिलाड़ी हैं। तो इन सभी का नाम बस ध्यान में रखें। ऑस्ट्रेलिया ओपन बैडमिंटन 2023 का जो आयोजन किया गया था।
अब नेक्स्ट जानते हैं अगला क्या है बांग्लादेश के बारे में, और ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि बांग्लादेश सरकार के द्वारा ने पूर्वोत्तर भारतीय राज्यों में व्यापारियों तक माल के परिवहन के लिए चार मार्गों को मंजूरी दे दी है। और ये जो मार्ग हैं ये चटगांव पोर्ट अगरतला, मोंगला पोर्ट अखौरा अगरतला और चटगांव बिबिर बाजार श्रीमतपुर और मोंगला पोर्ट श्रीमतपुर, ये सभी को जो है ये मंजूरी दे दिया गया। मतलब व्यापारिक रिश्ते जो है वो बढ़ाए जा रहे हैं इंडिया और बांग्लादेश के द्वारा, तो इसीलिए ये न्यूज़ में है। तो जान लेते हैं बांग्लादेश की जो राजधानी है ये ढाका में सिचुएटेड है और यहाँ की जो मुद्रा जो है दोस्तों ये बांग्लादेशी टक्का है और ये काफ़ी बार जो है विभिन्न विभिन्न एग्जामों में पूछा जा चुका है। और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज अगर देखा जाए, आधिकारिक भाषा जो है ये यहाँ पर बंगाली है। और अभी प्रेजेंट में बांग्लादेश के जो प्राइम मिनिस्टर हैं ये शेख हसीना जी यहाँ के अभी प्रेजेंट में प्राइम मिनिस्टर है। और इसका गठन जो है दोस्तों ये सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को ये हुआ था, जो कि पाकिस्तान से इसको अलग करके बांग्लादेश बनाया गया था। और ये जो दोस्तों ये जो देश है ये दुनिया का आठवां सबसे अधिक आबादी वाला देश है और दुनिया के सबसे घनी आबादी वाले देशों में ये आता है। और इसका अगर चौहद्दी देखा जाए तो ये पश्चिम, उत्तर और पूर्व में भारत से घिरा हुआ है और दक्षिण पूर्व में अगर देखा जाए तो ये म्यांमार के साथ अपनी सीमा जो है वो साझा करता है। हालांकि मैप में यहाँ पर देख सकते हैं ये इधर से भी इंडिया है, इधर से भी इंडिया है, इधर से भी इंडिया, बस थोड़ा सा इधर इधर यहाँ पर म्यांमार ये टच करता है, मतलब दो कंट्री के साथ इसका इंटरनेशनल बॉर्डर टच होता है। और इधर बे ऑफ बंगाल से ये सटा हुआ जो है एक देश है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, नया सीबीआईसी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जो कि Central Board of Indirect Taxes and Customs के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। और ये जो है दोस्तों संजय कुमार अग्रवाल जी को नियुक्त किया गया है नया सीबीआईसी के अध्यक्ष के रूप में। अगला जानते हैं ग्लोबल लीडर्स अवार्ड 2023 जो है दोस्तों ये जयेश सैनी जी को दिया गया है, जो कि अफ्रीका में हेल्थ केयर विस्तार के लिए इनको इस अवार्ड को दिया गया है। ग्लोबल लीडर अवार्ड 2023 का जो ये अवार्ड है। अब इनके नेतृत्व में दोस्तों ये लाइफ केयर ग्रुप ने केन्या में पांच समूह हिस्सों में अस्पतालों को ये बनाए हैं और भी अफ्रीका के विभिन्न क्षेत्रों में दस और अस्पताल बनाने की इनकी योजना है, इसीलिए इनको इस साल का ग्लोबल लीडर अवार्ड दिया गया है। बस इनका नाम ध्यान में रखें, ये जयेश सैनी जी हैं जिनको ग्लोबल लीडर अवार्ड 2023 दिया गया है। अब नेक्स्ट जानते हैं गुयाना के बारे में, और ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि गुयाना के द्वारा हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड से दो डॉर्नियर 228 विमानों की खरीद की गई है, जो कि ये एच एल जो है ये हमारे देश की में मतलब अंदर एक कंपनी है, इन्हीं के द्वारा ये खरीदा गया है विमानों को, दो विमानों को खरीदा गया है, तो इसीलिए ये न्यूज़ में है। तो इसकी राजधानी दोस्तों अगर देखा जाए तो ये जॉर्ज टाउन इसकी राजधानी है। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज अंग्रेजी है और इसके अभी अध्यक्ष देखा जाए तो ये इरफान अली हैं और प्रधानमंत्री यहाँ के मार्क फिलिप्स अभी गुयाना के प्रधानमंत्री हैं। और इसकी सीमा अगर देखा जाए तो ये अटलांटिक महासागर, ब्राज़ील, वेनेजुएला और सूरीनाम से इसकी सीमा लगती है। और गुयाना का जो अर्थ होता है दोस्तों ये अनेक जल की भूमि इसका अर्थ होता है। और इस देश को उन्नीस सौ छियासठ में स्वतंत्रता मिली थी। तो ये सभी चीज़ें हैं जो गुयाना से रिलेटेड है। अब यहाँ पर इसको मैप में देख लेते हैं। ये है गुयाना जो कि इसके कैपिटल है, जॉर्ज टाउन इसकी कैपिटल है और ये साउथ अमेरिका का एक कंट्री है, ये ध्यान में रखें। इसकी जो बॉर्डर टच करती है सूरीनाम, ब्राज़ील इधर है, इधर वेनेजुएला है, जो कि इसकी सीमाओं से टच करती है। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला Current Affairs. हिरोशिमा परमाणु बमबारी का जो है अठहत्तरवां वर्षगांठ मनाया गया और ये जापान के द्वारा मनाया गया, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों अमेरिका के द्वारा दो दो परमाणु बम वहाँ पर गिराए गए थे। अगर पहला परमाणु बम देखा जाए तो ये 6 अगस्त 1945 को ये गिराया गया था जापान में, और दूसरा जो परमाणु बम गिराया गया था जापान में जो कि ये नागासाकी पर दूसरा परमाणु बम गिराया गया था। तो इसी की याद में दोस्तों ये 8 अगस्त को ये मनाया गया, अठहत्तरवां वर्षगांठ मनाया गया जो हिरोशिमा परमाणु बमबारी का, और ये जापान में मनाया गया। और जो बम, जो परमाणु बम गिराया गया था अमेरिका के द्वारा, उसका नाम जो था, उपनाम था लिटिल बॉय करके उस परमाणु बम का नाम था जो कि गिराया गया था वहाँ पर हिरोशिमा पर। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला Current Affairs. केरल का नाम बदलकर केरलम रखे, रखा जाएगा, ऐसा प्रस्ताव केरल के विधानसभा के द्वारा पारित किया गया है। अब जो केरल के विधानसभा से ये केंद्र सरकार में भेजा गया है, अगर केंद्र सरकार अप्रूव कर देती है तो केरल का नाम बदलकर अब केरलम किया जाएगा, अब केरल से केरलम कहलाएगा, तो ये ध्यान में रखें। और यह जो प्रस्ताव है दोस्तों ये केरल के जो सीएम है पिनराई विजयन, उनके द्वारा ये पेश किया गया था, जो कि अगर केरलम देखा जाए इसका ये जो, ये जो नाम है इसका मलयालम भाषा में अगर देखा जाए ये केरल का केरलम बोला जाता है, तो ये ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं मो जंगल जामी योजना। दोस्तों ये उड़ीसा के मुख्यमंत्री जी के द्वारा शुरू किया गया है मो जंगल जामी योजना। हालांकि जो ये मो से अगर कहीं भी कोई भी योजना या फिर कुछ भी हो तो आप आंख बंद करके उड़ीसा लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम जो है दोस्तों ये मो से ये शुरू होता है, जो भी योजना वगैरह जो यहाँ पर स्टार्ट किए जाते हैं, तो ये ध्यान में रखें। ये उड़ीसा के मुख्यमंत्री जो हैं, नवीन पटनायक जी अभी हैं, उनके द्वारा ये शुरू किया गया है। और मो जंगल जामी योजना का जो अर्थ होता है मेरी वन भूमि योजना, ये इसका अर्थ है। मतलब मो का मतलब होता है मेरा, तो ये ध्यान में रखें, उड़ीसा के मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये शुरू किया गया है इस योजना को। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला क्या है, विश्व शेर दिवस जो है ये प्रत्येक साल 10 अगस्त को मनाया जाता है, विश्व शेर दिवस। और अगर देखा जाए 2023 में देखा जाए तो हमारे देश में जो शेरों की जो संख्या है, बाघों की संख्या दोस्तों, ये तीन हज़ार एक सौ सड़सठ टोटल बाघ जो हैं, ये लेटेस्ट जो जनगणना करवाया गया था टाइगर सेंसस, उसमें ये बताया गया है तीन हज़ार एक सौ सड़सठ टोटल बाघ हमारे देश में हैं, जिनको बिग कैट्स मतलब कहा जाता है। और विश्व शेर दिवस की जो स्थापना है दोस्तों, ये 2013 में ये बिग कैट रेस्क्यू के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और उस टाइम से ये प्रत्येक साल विश्व शेर दिवस 10 अगस्त को ये मनाया जा रहा है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला क्या है, विश्व जैव ईंधन दिवस जो है दोस्तों ये भी प्रत्येक साल 10 अगस्त को ये मनाया जाता है, विश्व जैव ईंधन दिवस। मतलब इसमें जो है दोस्तों गैर जैव जीवाश्म ईंधन को महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए ये मनाया जाता है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जीवाश्म ईंधन को यूज ना किया जाए, उसके जगह जो है दोस्तों गैर जीवाश्म ईंधन जिसको जैव ईंधन भी बोला जाता है उसका यूज किया जाए, क्योंकि जो जीवाश्म ईंधन जो होते हैं दोस्तों वो लिमिटेड हैं और उन सभी को बनने में काफ़ी टाइम लगता है। जैसे कि पेट्रोलियम हो गया, कोयला हो गया, ये सभी जो दोस्तों ये जीवाश्म ईंधन है, इन सभी को बनने के लिए लाखों समय मतलब लाखों साल लगते हैं इनको बनने के लिए। इसीलिए इन सभी को मतलब कम से कम इस्तेमाल करके जो जैव ईंधन है, जिनको बायो ईंधन भी बोला जाता है, उन सभी का जो है बढ़ावा दिया गया है इस और इसीलिए ये मनाया जाता है विश्व जैव ईंधन दिवस, जो कि 10 अगस्त को मनाया जाता है। और इसकी शुरुआत अगर देखा जाए तो ये अठारह सौ तिरानवे में आज ही के दिन जर्मन आविष्कारक सर रुडोल्फ डीजल ने डीजल ईंधन चलाने के लिए मूंगफली के तेल का सफलतापूर्वक प्रयोग किया था और इसी दिन से मतलब इस दिन तो ये किया था, तो यही दिन को जो है 10 अगस्त को ये किए होंगे, तो उसी दिन को ये मनाया जाता है विश्व जैव ईंधन दिवस के रूप में। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला क्या है, हिमक्राफ्ट निगम जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य के द्वारा हस्तशिल्प एवं हस्तकरघा निगम लिमिटेड का नाम बदल के ये हिमक्राफ्ट निगम ये रखा गया है, जो कि वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा ये नौवें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के समारोह पे ये किया गया है, ये नाम चेंज किया गया है। तो ये बस ध्यान में रखें, ये हिमाचल प्रदेश का है जो हिमक्राफ्ट निगम है और इसका पहले का जो नाम था ये हस्तशिल्प हस्तशिल्प एवं हथकरघा निगम लिमिटेड उसका नाम था। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला क्या है, मेकिंग मैपिंग तिब्बत प्रदर्शनी जो है दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश में ये इसका आयोजन किया गया है, मैपिंग तिब्बत प्रदर्शनी का। अगला है टेस्ला के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी ये नियुक्त किए गए हैं जो कि ये भारतीय मूल के हैं, जिनका नाम है वैभव तनेजा। इनको नियुक्त किया गया है टेस्ला के मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में। और जो टेस्ला कंपनी है दोस्तों ये इलोन मस्क की एक कंपनी है जो कि कार वगैरह जो है ये सभी चीज़ें बनाती है। और ये जो तनेजा जी जो है दोस्तों ये 2016 में इस कंपनी में ये शामिल हुए थे और इनको 2019 में तनेजा टेस्ला के मुख्य लेखा अधिकारी के रूप में भी इनको चुना गया था। तो ये भी ध्यान में रखें जिनको हाल ही में ये नए मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में चुना गया है टेस्ला के कंपनी के। अगला है उपन्यास है जिसका नाम है too good to be true जो है ये ये एक यूट्यूबर हैं जिनका नाम है प्राजक्ता कोहली, इनके द्वारा ये उपन्यास लिखा जाएगा और इसको 2024 में इसको रिलीज किया जाएगा। तो ये बस ध्यान में रखें, too good to be true ये एक उपन्यास है जो कि ये प्राजक्ता कोहली जी के द्वारा ये लिखा गया है। अब नेक्स्ट है दोस्तों पनडुब्बी जिसका नाम है मत्स्य सिक्स थाउजेंड। ये जो है दोस्तों ये मानवयुक्त वैज्ञानिक पनडुब्बी है जो कि ये सबमर्सिबल पनडुब्बी है, जो कि ये दोस्तों समुद्र के अंदर जो है तीन मनुष्यों को ले जाके बारह घंटे की अवधि के लिए ये छः हज़ार मतलब साठ हज़ार मीटर की गहराई तक ये ले जा सकता है। ये जो पनडुब्बी है जिसका नाम है मत्स्य सिक्स थाउजेंड और ये हमारे देश के द्वारा ये बनाया गया है, तो ये ध्यान में रखें। अगला जानते हैं दोस्तों पैसेज एक्सरसाइज जो है दोस्तों ये भारत और सऊदी अरबिया के बीच ये एक युद्ध अभ्यास है जो कि 2023 का ये है दोस्तों। पैसेज एक्सरसाइज जिसको बोला जाता है, पास एक्स मतलब पैसेज जिसको बोला जाता है, और ये 2023 का ये युद्ध अभ्यास है। और जिसमें बस ये ध्यान में रखें कि भारत और सऊदी अरबिया के बीच में ये एक युद्ध अभ्यास है। अब नेक्स्ट जानते हैं वियतनाम के बारे में, और ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि भारत वियतनाम संयुक्त व्यापार उप आयोग की पांचवी बैठक 8 अगस्त को ये नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है, इसीलिए इसको जानना थोड़ा ज़रूरी है। तो इसकी जो राजधानी है दोस्तों ये हनोई में सिचुएटेड है और यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है जिसको आधिकारिक भाषा बोला जाता है ये वियतनामी है। और इस देश की जो भूमि से सीमा अगर देखा जाए तो ये चीन, लाओस और कंबोडिया के साथ, और समुद्री सीमा अगर देखा जाए तो ये थाईलैंड, फिलीपींस, इंडोनेशिया और मलेशिया के साथ इसकी सीमा साझा होती है। अब इसको मैप में देख लेते हैं कि मैप में एक्चुअली ये है कहाँ। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये है वियतनाम जिसकी कैपिटल हनोई है, और इधर चाइना इधर बॉर्डर शेयर करता है, लाओस इधर शेयर करता है, और इधर कंबोडिया शेयर करता है, और इधर यहाँ पर अगर समुद्री देखा जाए तो ये इंडोनेशिया, फिलीपींस और ये मलेशिया जो कि समुद्री सीमा साझा करता है।
अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला क्या है, तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिदेशक ये नियुक्त किए गए हैं, जो कि एस परमेश जी को नियुक्त किया गया है तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में। और ये दोस्तों ये राष्ट्रपति के तटरक्षक पदक भी इनको दिया गया है और 2012 में इनको महानिदेशक तटरक्षक प्रशस्ति और 2009 में अगर देखा जाए तो ये फौसिंक पूर्व प्रशस्ति से भी इनको सम्मानित किया जा चुका है, जिनको अभी हाल ही में तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में चुना गया है। अगला है वीवी गिरी की 127वीं जयंती जो है दोस्तों ये मनाया गया, जो कि 10 अगस्त 2023 को ये मनाया गया। और ये दोस्तों हमारे देश के ये चौथे राष्ट्रपति थे, जिनका कार्यकाल अगर देखा जाए तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर तक ये हमारे देश के चौथे राष्ट्रपति के रूप में थे। और इनके पहले अगर देखा जाए तो ये हमारे देश के तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में भी ये काम कर चुके हैं, जिनका कार्यकाल अगर देखा जाए तो ये उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक इनका कार्यकाल था। और इनको दोस्तों 1975 में भारत रत्न इनको दिया गया था। तो ये ध्यान में रखें, इनका पूरा नाम अगर देखा जाए दोस्तों तो ये वराहगिरी वेंकट गिरी इनका पूरा नाम है। इस नाम से भी इनको जाना जाता है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में वीवी गिरी बोला जाता है। तो ये एक महान शख्सियत हैं जिनका एक सौ सत्ताईसवीं जयंती 10 अगस्त को मनाया गया। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, ये हैं वीवी गिरी जी, जिनके नाम पे ये 25 पैसे का ये जो है डाक टिकट जो जारी किया गया था और ये 1974 में ये जारी किया गया था। अगला है जल जीवन सर्वेक्षण 2023 रैंकिंग में दोस्तों ये जो श्रीनगर है, जम्मू कश्मीर का श्रीनगर, ये शीर्ष पर इसमें रहा है। और वहाँ के जो जे जे एम के जो बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं दोस्तों ये मोहम्मद एजाज असद जी हैं, जो अभी प्रेजेंट में श्रीनगर के जल बोर्ड के जो अध्यक्ष जिनको बोल सकते हैं वो हैं मोहम्मद एजाज असद जी। इन्हीं के देख रेख में इस रैंकिंग में श्रीनगर को शीर्ष मतलब पहला स्थान दिया गया है। अब नेक्स्ट जानते हैं कुछ ऐतिहासिक किले और गुफाओं को जान लेते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ से भी हिस्ट्री से रिलेटेड प्रश्न यहाँ से डाल देते हैं, तो उन्हें भी जानना काफ़ी ज़रूरी है। तो चलिए जानते हैं चित्तौड़गढ़ का जो किला है दोस्तों, इसका निर्माण अगर देखा जाए तो ये सातवीं शताब्दी में मौर्य राजपूत वंश के राजा चित्रांगद मौर्य जी के द्वारा चित्तौड़गढ़ किले का निर्माण किया गया था। और यह अगर देखा जाए तो ये राजस्थान के चित्तौड़ जिले में ये स्थित है, चित्तौड़गढ़ का जो किला है। और यह किला दोस्तों ये मेवाड़ साम्राज्य की ये राजधानी हुआ करती थी कभी। और क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो जो ये चित्तौड़ का जो किला है ये एशिया, भारत और राजस्थान का सबसे बड़ा किला ये माना जाता है, जो चित्तौड़गढ़ का ये किला है। और ये दोस्तों ये बैराज नदी के तट पर ये स्थित है चित्तौड़गढ़ का किला, और इसको यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में भी शामिल किया जा चुका है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो चित्तौड़गढ़ किले से ये रिलेटेड हैं।
ये रहा चित्तौड़गढ़ का किला जो आपको इस तरह दिख रहा होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों आगरा का किला, जो कि आगरा का लाल किला भी जिसको बोलते हैं। ये दोस्तों ये आगरा का जो किला है ये ताजमहल के बगीचे के पास ये बनाया गया है और इसकी स्थापना दोस्तों ये अकबर के द्वारा इसकी स्थापना की गई है। और इसमें जो यूज किया गया है, जो मटेरियल इसमें बनाने के लिए यूज किया गया है, ये लाल बलुआ पत्थर से ये बनाया गया है। और इसकी जो दीवार की जो लंबाई है दोस्तों ये 2.5 किलोमीटर इसकी लंबी दीवार है आगरा के लाल किले की। तो ये ध्यान में रखें। और ये सोलहवीं शताब्दी में ये महत्वपूर्ण मुगल स्मारक है जिसे आगरा के लाल किले के रूप में भी इनको जाना जाता है। ये आपको दिख रहा होगा आगरा का जो लाल किला है, यहीं पे झंडा फहराया जाता है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला क्या है, पांडवलेनी जो गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र के नासिक में ये स्थित हैं, पांडवलेनी गुफाएं। और ये दोस्तों ये पहली शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के बीच में ये बनाई गई थी, जिसमें टोटल देखा जाए तो ये 24 गुफाओं का ये एक समूह है जो कि महाराष्ट्र के नासिक में ये स्थित है। और इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि नासिक गुफाएं, पांडु लेना, पांडु गुफाएं या फिर त्रिरश्मि लेनी, ये सभी के नाम से भी इनको जाना जाता है, जो कि पांडव लेनी गुफाएं हैं। ये आपको दिख रहा होगा, यही है पांडव लेनी गुफाएं जो कि महाराष्ट्र के नासिक में ये सिचुएटेड हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों कुंभ कुंभलगढ़ जो किला है दोस्तों ये राजस्थान के राजसमंद जिले में ये स्थित है, जिसको बोला जाता है कुंभलगढ़ का किला। और इसके जो वास्तुकार जो थे दोस्तों ये मांडन इसके वास्तुकार थे। इस किले को बनाने का जो वास्तुकार जिसको बोला जाता है, जो आर्किटेक्ट किए थे, ये मांडन जी के द्वारा ये किया गया था। और इस किले का निर्माण अगर देखा जाए तो ये राणा कुंभा जी के द्वारा पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान ये करवाया गया था कुंभलगढ़ के किले का निर्माण। तो ये कुंभा और कुंभलगढ़ से ये आप रिलेट कर सकते हैं, राणा कुंभा जी के द्वारा ये बनवाया गया था। और ये जो किला है दोस्तों ये सबसे पहला नाम इसका अगर देखा जाए तो ये मच्छिंद्रपुर इसका नाम रखा गया था, पहला नाम, बाद में इसका नाम बदल के ये कुंभलगढ़ का किला इसको रखा गया। ये आपको दिख रहा होगा ये कुंभलगढ़ का जो किला है ये पहाड़ों के बीच में स्थित है। पहाड़ों को ही ये काट काट के या फिर जो भी करके ये बनाया गया है, जो कि पहले ज़माने में इसी तरह के किले बनाए जाते थे अपने जो राज्य की सुरक्षा के लिए, सैनिक दृष्टिकोण से ये सभी किले जो है बनाए जाते थे। अब नेक्स्ट जानते हैं जो जैसलमेर का जो किला है दोस्तों ये राजस्थान के जैसलमेर ज़िले में ये स्थित है और इसको बनाया गया था 1155 ईस्वी में इस जैसलमेर के किले को बनाया गया था। और ये दोस्तों ये रावल जैसल भाटी जी के द्वारा ये बनवाया गया था। तो बस इनका नाम ध्यान में रखें, रावल जैसल भाटी जी के द्वारा जैसलमेर का किला को बनवाया गया था। और यह जो दोस्तों ये राजस्थान का दूसरा लिविंग फोर्ट है, तो ये ध्यान में रखें, राजस्थान का दूसरा लिविंग फोर्ट के कौन है, तो ये जैसलमेर का किला है, जिसको पीले पत्थरों से ये बनाया गया था इस किले को। और इसे दोस्तों सोनारगढ़ के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो ये ध्यान में रखें। और इसको यूनेस्को विश्व विरासत स्थल में 21 जून 2013 को इसको डाला गया था। ये है जैसलमेर का किला, जो कि कुछ इस प्रकार देखने को आपको मिलता होगा, अगर कोई घूमने के लिए गए होंगे उसे पता होगा। अब नेक्स्ट है दोस्तों बाघ की गुफाएं। ये जो गुफाएं दोस्तों ये मध्य प्रदेश राज्य के ये धार जिले में ये स्थित है, बाघ शहर में ये स्थित है, जो कि चट्टानों को काट कर इसको बनाया गया है, जिसको बोला जाता है बाघ की गुफाएं। तो ये बस ध्यान में रखें, ये मध्य प्रदेश के धार जिले के बाघ शहर में ये स्थित है। और ये है दोस्तों ये प्राचीन मनुष्य द्वारा अब तक बनाई गई सबसे अविश्वसनीय चित्रकला में से ये एक माना जाता है, जिसको बाघ की गुफाएं बोला जाता है। और इसकी नक्काशी अगर देखा जाए, मतलब इसका निर्माण अगर देखा जाए, तो ये चौथी और छठी शताब्दी के बीच में इसका निर्माण किया गया था, जो कि ये भित्ति चित्रकला बाघ की गुफाओं में ये पाया जाता है। भित्ति चित्रकला मतलब मतलब जो दीवारों में जो चित्रकला बनाई जाती है वो सभी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि यहाँ पर पाई जाती है। तो ये ध्यान में रखें, जो बाघ की गुफाएं ये मध्य प्रदेश के धार जिले में ये सिचुएटेड है। ये आपको कुछ इस प्रकार दिखता है जो बाघ की गुफाएं, जिसको बाघ केव भी बोला जाता है। अगला है दोस्तों कांगड़ा किला। ये किला है दोस्तों जो कि ये इसका निर्माण अगर देखा जाए तो ये कांगड़ा राज्य जो कि कटोच राजवंश के शाही राजपूत परिवार के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। और इसकी उत्पत्ति अगर देखा जाए तो ये महाभारत महाकाव्य में वर्णित प्राचीन त्रिगर्त साम्राज्य से ये मानी जाती है। और यह देखा जाए दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश में जो स्थित है ये कांगड़ा किला, ये हिमालय का सबसे बड़ा किला है, जो कि संभवतः भारत का सबसे पुराना किला भी इसको माना जाता है। और इसमें देखा जाए तो दोस्तों ये अकबर के द्वारा ये घेराबंदी किया गया था, जो कि 1615 में ये किया गया था। हालांकि इसमें काफ़ी विरोध अकबर को झेलना पड़ा था। और बाद में इनके जो बेटा था जिनका नाम है जहांगीर, उनके द्वारा 1620 ईस्वी में किले पर मतलब सफलतापूर्वक ये किले पर कब्जा जमा लिया था। तो ये भी ध्यान में रखें। ये आपको कुछ इस तरह कांगड़ा का किला देखने को मिलेगा। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों जो संन्यास लिए हैं, जो कि इटा इटली के ये गोलकीपर हैं, जिनका नाम है जियान लुइगी बुफोन। इनके द्वारा 45 साल की उम्र में फुटबॉल से ये संन्यास ले लिए हैं और इनके द्वारा दोस्तों 2006 में विश्व कप जीता गया था। तो ये भी ध्यान में रखें, ये फुटबॉल के ये गोलकीपर है जिनका नाम है जियान लुइगी बुफोन और ये इटली के ये गोलकीपर हैं। अगला जानते हैं जो संन्यास लिए हैं, ये नेपाल के ये क्रिकेटर हैं जो कि ये पूर्व कप्तान भी रह चुके हैं, जिनका नाम है ज्ञानेंद्र मल्ला। इनके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से ये संन्यास ले चुके हैं, मतलब अब ये नहीं खेलेंगे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट। और इनके द्वारा दोस्तों 2014 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया गया था, मतलब 2014 से ये खेलना स्टार्ट किए थे इंटरनेशनल क्रिकेट में। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों जो सेवानिवृत्ति लिए हैं, ये इंग्लैंड के ये बल्लेबाज हैं जिनका नाम है एलेक्स हेल्स। ये चौंतीस साल की उम्र में ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से ये भी संन्यास ले चुके हैं। तो ये था दोस्तों जो लोग सेवानिवृत्ति या फिर जो लोग संन्यास ले चुके हैं। अब जानते हैं जो दोस्तों जो हमारे बीच अब नहीं रहे, जिनका हाल ही में निधन हुआ है, क्योंकि उन सभी को भी जानना काफ़ी ज़रूरी है, एग्जाम में वहाँ से भी प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो पहले जानते हैं जो कि ये राष्ट्र पुरस्कार विजेता हैं, जो कि ये फिल्म निर्देशक हैं, जिनका नाम है नितिन चंद्रकांत देसाई, जो कि अब हाल ही में इनका निधन हो गया है। और ये दोस्तों ये चार राष्ट्रीय पुरस्कार और तीन फिल्मफेयर पुरस्कार इनके द्वारा जीते गए थे, जो कि ये अब नहीं रहे हमारे बीच। अगला आदमी है जिनका नाम है गुम्मदी विठल राव, जिनको गद्दार भी बोला जाता है, और ये तेलंगाना के ये लोक गायक हैं जो इनका निधन हो गया है। और ये दोस्तों ये छः अगस्त में इनका निधन हो गया था। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला है जो कि मलयालम फिल्म निर्माता है, जिनका नाम है सिद्दीकी, जो ये अब हमारे बीच इनका मतलब ये नहीं रहे, जो कि इनका कोची के एक निजी अस्पताल में इनका निधन हो गया है। और ये तिरसठ वर्ष की आयु में ये मरे हैं। और इनकी पहली फिल्म अगर देखा जाए दोस्तों ये रामजी राव स्पीकिंग, ये इन इनके द्वारा ये पहली फिल्म की गई थी। इस फिल्म से इनकी शुरुआत की गई थी। और इनकी अन्य जो फिल्में जो सुपरहिट फिल्म थी ये हैं इन हरियर नगर और गॉडफादर, ये दोनों फिल्में जो कि ये एक सुपरहिट मतलब दोनों फिल्में थी जो कि इनके द्वारा निर्माण किया गया था। और ये अब हम हम लोगों के बीच अब ये नहीं रहे। तो ये था दोस्तों पूरे वीक के जो Current Affairs जिसको मैंने कंपाइल करके इसमें इस वीडियो में मैंने डाल दिया है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर करें इस वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाएँ, इसमें जुड़ पाएँ इस चैनल में। और जो लोग नए हैं, जो लोग अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किए हैं दोस्तों, वो ज़रूर से ज़रूर Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। और जो लोगों को इसकी पीडीएफ की ज़रूरत है वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।